साथियों, हम जानते हैं प्रत्येक पदार्थ में द्रव्यमान होता है, अर्थात द्रव्यमान प्रत्येक पदार्थ का अभिलक्षणिक गुण है। फ्रांसीसी वैज्ञानिक एंटोनी लेवोशियर ने बताया कि किसी भी भौतिक अथवा रासायनिक प्रक्रम में पदार्थ का द्रव्यमान संरक्षित रहता है, अर्थात भौतिक अथवा रासायनिक प्रक्रिया से पहले और उसके बाद रासायनिक परिवर्तन के दौरान हो अथवा भौतिक परिवर्तन के दौरान हो, पदार्थ का द्रव्यमान वही रहता है जो अभिक्रिया या प्रक्रिया से पहले था। इसके लिए आज हम कुछ प्रयोग करेंगे। हम भौतिक परिवर्तन में और रासायनिक परिवर्तन में दोनों में देखेंगे कि द्रव्यमान किस प्रकार संरक्षित रहता है। इसके लिए हम बर्फ़ के टुकड़े लेंगे। इस बर्फ़ के टुकड़ों के पहले द्रव्यमान ज्ञात करेंगे और उसके पश्चात जब यह थोड़ी पिघल जाएगी और जब यह पूर्णतः द्रव में परिवर्तित हो जाएगी तब हम इनका द्रव्यमान ज्ञात करेंगे और फिर देखेंगे कि किस प्रकार बर्फ़ के पिघलने से पहले, आधे पिघलने तक और पूर्णतः पिघल जाने पर इसका द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है अथवा यह संरक्षित रहता है। इसके लिए हम एक तुला का प्रयोग करेंगे। यह मैं आपको बता दूँ कि इसमें दशमलव के बाद दो स्थान तक मापा जा सकता है और दशमलव के बाद दूसरे स्थान पर इसमें इलेक्ट्रॉनिक तुला होने के कारण से इसमें दशमलव के दूसरे स्थान में दो या तीन स्थानों में परिवर्तन की संभावना रहती है। अब हम इसका द्रव्यमान देखेंगे। इन बर्फ़ के टुकड़ों का द्रव्यमान छत्तीस दशमलव जीरो एक ग्राम है। अब इसको हम कुछ समय के लिए पिघलने के लिए छोड़ देते हैं, यहाँ रख देते हैं। कुछ समय पश्चात हम देखेंगे कि इसके द्रव्यमान में कितना परिवर्तन होता है अथवा यह संरक्षित रहता है। यह हमें प्रयोग का सत्यापन करना है। अब हमने देखा कुछ समय पश्चात यह बर्फ़ आधी पिघल गई है, कुछ पानी में परिवर्तित हो चुकी है, कुछ इसका ठोस पदार्थ है। अब हम देखते हैं इसका वजन कितना है। इसका वजन पैंतीस दशमलव नौ नौ ग्राम लगभग वही आ रहा है जो पहले था, पिघलने के पहले और आधे पिघलने के उपरांत। अब हम देखेंगे जब यह बर्फ़ पूर्ण पिघल जाएगी तब इसका द्रव्यमान कितना होगा। साथियों, अब देखिए यह बर्फ़ पूरी तरह पानी में परिवर्तित हो चुकी है। अब इसका द्रव्यमान हम ज्ञात करेंगे। यह द्रव्यमान पैंतीस दशमलव नौ आठ ग्राम आ रहा है, जो लगभग 36 ग्राम के बराबर है। जैसा कि पहले मैंने कहा था कि दशमलव के बाद दूसरे स्थान तक परिवर्तन होने की संभावना रहती है, लेकिन यह जो मान है जो पैंतीस दशमलव नौ आठ और 36 ग्राम, ये लगभग बराबर है। अतः हम कह सकते हैं कि भौतिक प्रक्रिया के दौरान द्रव्यमान संरक्षित रहता है।
आइए इसी प्रकार का प्रयोग अब हम किसी रासायनिक अभिक्रिया के लिए करते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया में भी द्रव्यमान संरक्षित रहता है अथवा नहीं, इसका पता लगाते हैं। इसके लिए हम बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट के मध्य अवक्षेपण अभिक्रिया करेंगे। इसके लिए हम क्या करते हैं, एक हमें पदार्थ जिसकी आवश्यकता है सामग्री की, वो है बेरियम क्लोराइड। यह बेरियम क्लोराइड काम में लेंगे। दूसरा पदार्थ जो काम में लेंगे वो है सोडियम सल्फेट। इसके अतिरिक्त जो हमें आवश्यकता होगी वो है यह मापक सिलेंडर, दो बीकर और एक वह बीकर जिसमें दोनों विलयनों का द्रव्यमान ज्ञात करना है। हमने इस बीकर में हमने बेरियम क्लोराइड का चार प्रतिशत विलयन बनाया है। ठीक इसी प्रकार इस बीकर में सोडियम सल्फेट का चार प्रतिशत विलयन तैयार कर लिया है। अब इस मापक सिलेंडर की सहायता से हम इन दोनों विलयनों में से 20-20 ml लेकर दो बीकर में डालेंगे। सबसे पहले मैं बेरियम क्लोराइड का विलयन ले रहा हूँ। यह मापक सिलेंडर है और इससे हमको यह बेरियम क्लोराइड का चार प्रतिशत विलयन लेना है। इसको विराम अवस्था में रखें और यह देखें कि यह 20 ml विलयन ले लिया गया है। इस 20 ml विलयन को इस छोटे बीकर में ले लेते हैं। यह हमारे पास प्रयोग के लिए बेरियम क्लोराइड का 20 ml विलयन तैयार है। इसे यहाँ रखते हैं। अब दूसरे बीकर में एक अन्य मापक सिलेंडर की सहायता से सोडियम सल्फेट का विलयन लेते हैं। यह भी हम 20 ml लेंगे। यह ध्यान रहे कि जब हम इसका विलयन ले रहे हैं तो विलयन का मापन करते समय विलयन हमेशा विरामावस्था में होना चाहिए। यह आप देख रहे हैं कि 20 ml को पूरी तरह से ये विलयन ले लिया गया है। इसे भी एक अन्य बीकर में लेंगे।
अब हमारे पास में दो विलयन हैं। एक ये जो पहले लिया गया था यह है बेरियम क्लोराइड का चार प्रतिशत विलयन का बीस एम एल और दूसरा है सोडियम सल्फेट का चार प्रतिशत विलयन का बीस एम एल। और इन दोनों का यहाँ हम पहले द्रव्यमान ज्ञात करेंगे प्रयोग से पहले, और फिर प्रयोग के उपरांत देखेंगे कि इन दोनों का द्रव्यमान कितना रहता है। आइए पहले इसमें बेरियम क्लोराइड का विलयन रखते हैं और अब इसमें सोडियम सल्फेट का विलयन रखते हैं और हम देखते हैं कि ये दोनों का जो द्रव्यमान है वो एक सौ सत्ताईस दशमलव चार एक ग्राम है। द्रव्यमान को देखें, इस तुला में एक सौ सत्ताईस दशमलव चार जीरो ग्राम वजन इसका हो गया है। अब इस बेरियम क्लोराइड के विलयन में सोडियम सल्फेट का विलयन मिलाएंगे। आप देख रहे हैं यह रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। आपको श्वेत अवक्षेप बना हुआ दिखाई दे रहा है और इस अभिक्रिया के उपरांत पुनः इसका द्रव्यमान नोट करेंगे। यह एक सौ सत्ताईस दशमलव तीन आठ ग्राम है। इसका देखें वजन, जो इसका द्रव्यमान आया वो एक सौ सत्ताईस दशमलव तीन सात ग्राम लगभग। तो जो प्रयोग से पहले द्रव्यमान था वही द्रव्यमान प्रयोग के उपरांत भी रहता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया के दौरान भी द्रव्यमान संरक्षित रहता है। इस प्रक्रिया में हमने देखा कि जब बेरियम क्लोराइड का विलयन सोडियम सल्फेट से अभिक्रिया करता है तो बेरियम सल्फेट का श्वेत अवक्षेप बनता है और साथ में सोडियम क्लोराइड बनता है। तो इस रासायनिक अभिक्रिया हो जाने के उपरांत भी यह द्रव्यमान संरक्षित रहता है, यह द्रव्यमान परिवर्तित नहीं होता है। इस रासायनिक अभिक्रिया में हमने देखा कि प्रयोग से पूर्व और प्रयोग के उपरांत द्रव्यमान संरक्षित रहता है। अतः हम कह सकते हैं कि कोई भी भौतिक प्रक्रम हो अथवा रासायनिक प्रक्रम, दोनों में उस प्रक्रम के होने से पहले और उसके बाद में द्रव्यमान संरक्षित रहता है, जैसा कि एंटोनी लेवोशियर ने बताया था।